हेलो दोस्तों, काफ़ी दिनों के बाद अभी हम Raja Saab मूवी के बारे में बात करने वाले हैं। बहुत सारे बहुत सारे comment आ चुके हैं कि भाई Raja Saab मूवी के बारे में कुछ अपडेट लेकर के आओ, आप तो उसको पूरा एकदम से भूल ही गए हो। <laughs> यार कोई अपडेट नहीं आ रहा था तो कैसे बताऊं, लेकिन अभी जो हमें सुनने को मिला है, अभी जो हमें देखने को मिला है, लिटरली मैं चौंक गया हूं, आप भी चौंक जाओगे। ओके, और वो अपडेट हमें देखने को मिला है प्रभास सिन्हू। आपको पता होगा बहुत ही बेहतरीन कॉमेडियन है वो, बहुत सारे साउथ इंडियन फिल्मों में हमें उनको देखने को मिला है। डार्लिंग प्रभास के भी बहुत सारी फिल्मों में उनको हमें देखने को मिला है और उनकी कैरेक्टर जो है मुझे खास तौर पे डार्लिंग और मिस्टर परफेक्ट में बहुत अच्छा लगता है। अगर स्पेशली अगर मैं बात करूं तो मिस्टर परफेक्ट में मुझे ज़्यादा अच्छा लगता है उनकी कॉमेडी जो होता है एक्चुअली में, वो कल्लू कोयला <laughs> ऐसा कुछ बन करके आते हैं। ओके, और डार्लिंग प्रभास के खिलाफ होते हैं। तो, तो प्रभास सिन्हू की तरफ से हमें अभी Raja Saab मूवी की अपडेट कुछ देखने को मिला है और बेशक वो इस फिल्म में होंगे ही होंगे, क्योंकि Raja Saab मूवी का जेनर जो है वो हॉरर कॉमेडी फिल्म है, तो कॉमेडी भर भर के इस फिल्म में होगा और ब्रह्मानंदम सर भी इस फिल्म में होंगे मेरे भाई। ओके, तो ब्रह्मानंदम भी इस फिल्म में हैं तो प्रभास सिन्हू भी जरूर होंगे और बहुत सारे कॉमेडी योगी बाबू भी है। Yogi Babu plus Brahmanandam equal to किस लेवल की कॉमेडी होने वाला है जरा सोचो। ओके, तो Raja Saab मूवी के बारे में अभी उनकी तरफ से एक अपडेट देखने को मिला है, जिस अपडेट को सुन करके मैं लिटरली चौंक गया। Raja Saab मूवी के बारे में जब भी किसी वीडियो पे मैं बात करता हूं तो आप देखे होंगे एक चीज के ऊपर मैं जरूर हाईलाइट करता हूं कि Raja Saab मूवी जो है ये इतनी बड़ी फिल्म नहीं है, इस तरह की बात मैं करता हूं। और सभी का मतलब Raja Saab मूवी को लेकर के कुछ ऐसा ही सोच था एक्चुअली में, ओके, कि Raja Saab मूवी जो है कोई बड़ी फिल्म नहीं है, salaar जैसा फिल्म, kalki जैसा फिल्म, स्पिरिट जैसा फिल्म, जैसे डार्लिंग प्रभास की अपकमिंग फिल्म है, डार्लिंग प्रभास अभी जिस तरह की फिल्में कर रहे हैं तो वैसा वाला फिल्म जो है Raja Saab नहीं है। ओके, इतनी बड़ी फिल्म नहीं है, इसकी कलेक्शन की, इसकी विजुअलाइजेशन की, वीएफएक्स की, इन सारी चीजों की कोई दिक्कत नहीं है, फिल्म आएगी, एंजॉय करेंगे, कुछ इस तरह का हम सोच रहे थे। लेकिन प्रभास सिन्हू जी के कहने के मुताबिक, उनके अपडेट के अकॉर्डिंग भाई साहब ये भी प्रभास की लेवल वाली फिल्म होने वाली है। के कहने के हिसाब से इस फिल्म में कुछ ऐसे एंगल भी होने वाले हैं जो कि आज से पहले Indian Cinema में हमें देखने को नहीं मिला है। ये भी एक बड़ी प्रोजेक्ट है, एक बड़ी फिल्म है जो कि खतरनाक विजुअलाइजेशन, खतरनाक सिनेमा एक्सपीरियंस की दावा करती है मेरे भाई। इसमें डार्लिंग प्रभास कोई फी नहीं ले रहे हैं, इसलिए इसका बजट जो है कम है, लेकिन जो बजट है उसी बजट में केजीएफ चैप्टर 2 जैसा फिल्म बन गया था जो कि 100 करोड़ में। ओके, वो भी स्टार कास्ट की फीस वगैरह सब कुछ मिला करके, इसमें डार्लिंग प्रभास तो फी ले ही नहीं रहे, तो इसका बजट तो वैसे ही बहुत ज्यादा है। ओके, तो Raja Saab मूवी भी एक बहुत बड़ी फिल्म है जिसमें हमें खतरनाक सिनेमा एक्सपीरियंस होने वाला है। और एक अपडेट Raja Saab मूवी की तरफ से देखने को मिला है, एक बहुत बड़ा सेट तैयार किया जा रहा है, ओके, जो कि एल्यूमिनियम फैक्ट्री का होगा और सेकेंड हाफ जो है फिल्म का मैक्सिमम सीन जो है उसी सेट पे ही शूट किया जाएगा, कुछ इस तरह का अपडेट देखने को मिल रही है। ओके, लेकिन गाइस मैं खुद चौंक गया कि भाई Raja Saab मूवी भी एकदम खतरनाक फिल्म होने वाली है बोल करके। मतलब खतरनाक मतलब बड़ी फिल्म होने वाली है। मतलब डार्लिंग प्रभास की फिल्मों में हमें जिस तरह की विजुअलाइजेशन, जिस तरह की सीन वगैरह, जिस तरह की सिनेमा एक्सपीरियंस होता है हमें, तो वैसा वाला चीज़ जो है Raja Saab मूवी में भी होने वाला है। इसी वजह से इस फिल्म का हीरो जो है वो डार्लिंग प्रभास है। <laughs> सही है बॉस, देखते हैं इसका कोई अगर कोई आउटपुट वगैरह फिर आता है और कुछ मतलब मारुति अगर कुछ लेकर के आते हैं हमारे सामने रखते हैं तभी पता चलेगा और किस तरह की दुनिया ये बना रहे हैं और डार्लिंग प्रभास को लेने का क्या इरादा है इस फिल्म का एक्चुअली वो बाद में पता चलेगा। लेकिन मैं इसकी आउटपुट के बारे में अगर आपको कुछ बताऊं तो अभी कुछ नहीं आने वाला है मई तक। ओके, जब कल्कि मूवी आएगा, कल्कि मूवी का तूफान थमेगा, उसके बाद Raja Saab मूवी की तरफ से कुछ आउटपुट वगैरह देखने को मिलेगा, उसका प्रमोशन स्टार्ट हो जाएगा। और वैसे भी डायरेक्टर मारुति वो जो पोस्टर, अ, जो रिवील करे ना संक्रांति के टाइम पे, उस टाइम पे वो बता दिए थे कि Raja Saab मूवी की बहुत सारे आउटपुट वगैरह जो हैं वो छोड़ने वाले हैं, बैक टू बैक छोड़ने वाले हैं। लेकिन kalki2898ad मूवी जो है अभी जब आएगा, kalki2898ad मूवी देखने को मिल जाएगा लोगों को, उसके बाद Raja Saab मूवी का प्रमोशन स्टार्ट होगा और उनके कहने के मुता-, मुक-, मुताबिक हमें बहुत सारे पोस्टर वगैरह, बहुत सारे आउटपुट वगैरह देखने को मिलेगा। खैर, Raja Saab मूवी के लिए आप कितना एक्साइटेड हो एक comment जरूर करिएगा। रिलीज डेट तो वही है, संक्रांति के टाइम पे ही फिल्म रिलीज होगा, मतलब 2025 जनवरी में ही Raja Saab मूवी हमें देखने को मिल रही है। होपफुली वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। Thanks for watching, have a nice day.